Hello Friends, मेरा नाम Rahul और आपका फिर से अपने YouTube channel Target board exam में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोग को English grammar के कुछ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताया जाएगा, ठीक है, जो कि ये जो क्वेश्चन आपको बताया जाएगा इस बार यही आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। English grammar के कई टॉपिक पर प्रश्न बताए जाएंगे, जैसे रीऑर्डरिंग वर्ड्स हो गया, ठीक है, passive voice हो गया, आपका नरेशन हो गया, डायरेक्ट इनडायरेक्ट और फिल इन द ब्लैंक्स हो गया। तो ये जो क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम में दो दो नंबर का पूछा जाता है, ठीक है, दो दो नंबर के ये सब सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए आप इन सबको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको उन्हीं प्रश्नों को बताऊंगा जो कि आपके प्रीवियस ईयर बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था, तो इन्हें आप लोग जरूर तैयार कर लीजिएगा और अच्छे से भी समझ भी लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम सन 2022 के लिए। तो हमारा जो पहला हेडिंग है, पहला जो टॉपिक है वह है frame a correct sentence by reordering the words, ठीक है। इसका अर्थ होता है, रीऑर्डरिंग वर्ड्स का अर्थ होता है टेढ़े मेढ़े शब्द, ठीक है। आपको एग्जाम में टेढ़े मेढ़े शब्द दिए रह, दिए रहेंगे और आपको उसको सही रूप में लिखना होगा। जैसे हमारा पहला जो सेंटेंस है बहुत इजी है, never hard goes waste work, ठीक है, never hard goes waste work. तो इसका जो सभी जो करता है, जो क्रिया है, जो इसका ऑब्जेक्ट है, सब इधर उधर बिखरा हुआ है, ठीक है। तो आपको इसके इसको सही रूप में लिखना है, सही फॉर्म में लिखना है। पहले क्या आता है, कर्ता आता है, फिर क्या आता है, क्रिया आता है, फिर क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है, फिर उसके बाद एडवर्ब होगा। तो इस तरह आपको इसको लिखना होगा। तो कैसे लिखेंगे, तो चलिए हम मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले इसमें कर्ता क्या है, कर्ता है हार्ड वर्क, ठीक है। क्या है कर्ता, हार्ड वर्क, कठिन परिश्रम। तो सबसे पहले आपको लिखना है हार्ड वर्क, ठीक है, हार्ड वर्क। अब कर्ता हो गया, कर्ता के बाद क्रिया आती है, पर फ्रेंड्स क्रिया से पहले ये जो नेवर ऑलवेज जो होता है ये सब क्रिया से पहले लगाया जाता है, कर्ता के बाद लगाया जाता है और क्रिया से पहले। तो हार्ड वर्क कर्ता तो हो गया, तो उसके बाद क्या आ जाएगा, नेवर, ठीक है, क्या है, नेवर, हार्ड वर्क नेवर। अब आप लोग क्रिया लगाइए, क्रिया ये, क्रिया ये रहा, क्या है, goes, never, hard work never goes. अब उसके बाद ऑब्जेक्ट हो गया, एडवर्ब हो गया, तो जो बचा है लिख दीजिए गोज। उसके बाद क्या बचा है, वेस्ट, वेस्ट, ठीक है। बहुत इजी, आपको समझ समझ कर बस सही रूप में इसको लिख देना है। आपको पता होना चाहिए जो क्रम होता है कर्ता क्रिया ऑब्जेक्ट का, ये आप सबको पता होना चाहिए। तो पहला था never hard goes waste work, तो इसका जो करेक्ट सेंटेंस हो जाएगा वो होगा hard work never goes waste, यानी कठिन परिश्रम कभी भी बेकार नहीं जाता है, ठीक है। अगला है ये थोड़ा लंबा है, टू गिफ्ट, ठीक है, to gift brother sent my a me birthday my on, ठीक है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है ये question, to gift brother sent my a me birthday my on. सबसे पहले आपको क्या ढूंढना है, कर्ता। कर्ता देखिए कहां पर है, कर्ता ब्रदर, ठीक है, पर इसके पहले भी कुछ है, कौन सा ब्रदर, किसका ब्रदर, माई ब्रदर, ठीक है, तो हो जाएगा माई ब्रदर, ठीक है, माई ब्रदर, ये आपका कर्ता हो जाएगा, माई ब्रदर। अब देखिए, अब क्रिया आपको पता करना है, तो इसमें क्रिया क्या है, सेंट। सेंट मतलब भेजना, माई ब्रदर सेंट, उसके बाद ऑब्जेक्ट, क्या भेजना था, ए गिफ्ट, ठीक है, क्या, a gift, sent a gift, ठीक है। अब देखिए ऑब्जेक्ट जो होता है दो प्रकार का होता है, एक होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और एक होता है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो अगर आप लोग डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले लिखते हैं तो उसके बाद जब आप इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को लिखेंगे तो टू लगाना होगा, ठीक है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के बाद आपको टू लगाकर फिर आपको इनडायरेक्ट लगाना होगा। पर आप लोग अगर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट पहले लिखते हैं तो आपको टू नहीं लगाना होगा, सिर्फ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिख देना होगा, ठीक है। तो हम पहले क्या लगाए हैं, डायरेक्ट। अब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मतलब होता है निर्जीव कर्म, ठीक है, निर्जीव, जो निर्जीव होगा, जैसे वस्तुएं हो गया। और इनडायरेक्ट का मतलब होगा सजीव, जैसे हम लोग हो गए, ठीक है, पुरुष हो गया, स्त्री हो गया, ये सभी इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के अंतर्गत आएंगे। तो ये कौन सा ऑब्जेक्ट है, ये क्या कौन सा है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ठीक है। ये गिफ्ट जो है ये निर्जीव है, ये एक प्रकार का वस्तु है। तो इसके बाद मैंने बताया जब आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लगाएंगे तो उसके बाद टू लगाएंगे। पर मैं क्यों ऐसा कर रहा हूं, क्योंकि इसमें देखिए इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट दिया है, क्या है, मी, मी है, यह इनडायरेक्ट है, तो उसके बाद आप लोग लगाएंगे टू मी, ठीक है, to me, my brother sent a gift to me. अब हो गया। अब इसके बाद प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन है ऑन, ऑन माई, किस पर, बर्थडे, ऑन माई बर्थडे, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, आप लोग क्रिया, कर्ता, ऑब्जेक्ट यह सब ध्यान में रखकर अगर सही रूप से लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आएगा, आप आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। तो माई यहां पर टू दिया भी गया था, ठीक है। My brother sent a gift to me on my birthday, मेरा जो भाई था मेरे बर्थडे पर क्या दिया, मुझे एक गिफ्ट भेजा, ठीक है, गिफ्ट भेजा, दिया नहीं भेजा। अगला है it a was sight fine to see, it a was sight fine to see. सबसे पहले कर्ता इट, क्रिया इट वाज ए, फिर इसके बाद फाइन फाइन, फिर इसके बाद साइट, ठीक है, साइट, और इसको इन्फिनेटिव से जोड़ देना है, to see. It was a fine sight to see, ठीक है। अगला है my taught swimming me father, my taught swimming me father. सबसे पहले करता my father, my father, my father taught सिखाए, my father taught क्या सिखाए, मुझे, मुझे सिखाए, ठीक है, किसे सिखाए, मुझे। टाट मी स्विमिंग, तैरना सिखाए, ठीक है, मेरे जो पिता है मुझे तैरना सिखाए, my father taught me swimming. अगला हमारा है पांचवा, on Sunday play hockey they every, on Sunday play hockey they every. तो सबसे पहले हम इसी को लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा ऑन, ठीक है, लास्ट में भी कर सकते हैं, on every Sunday, on every Sunday, on every Sunday they, on every Sunday they play, वे क्या खेलते हैं, हॉकी, हॉकी, या इस तरह भी कर सकते हैं, they play hockey on every Sunday, ठीक है। तो इसी तरह आपको रीऑर्डरिंग वर्ड जो टेढ़े टेढ़े मेढ़े वाक्य हैं उन्हें आपको सही से लिखना होगा, तभी आपको दो नंबर मिलेगा। ये क्वेश्चन दो नंबर के पूछे जाते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन यही था, रीऑर्डरिंग द वर्ड्स। चलिए दूसरा देख लेते हैं। तो फ्रेंड दूसरा प्रश्न है making passive voice from active voice. आपको पैसिव में passive voice बनाना है, एक्टिव वॉइस दिया रहेगा, passive voice बनाना है। इसके भी आपको कितने मार्क्स दिए जाते हैं, तो दो नंबर का, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। और पहला I know him very well, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, आप लोग भी इसको जरूर ही सुने होंगे, यह हर साल पूछा जाता है, I know him very well. तो इसमें सबसे पहले ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को क्या किया जाता है, कर्ता बनाया जाता है। passive voice में यही होता है, जो एक्टिव वॉइस का सब्जेक्ट होता है वो ऑब्जेक्ट हो जाता है, जो ऑब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्ट हो जाता है। ऑब्जेक्ट है हिम, तो यहां पे हो जाएगा ही, किस टेंस में, indefinite, present indefinite, is, he is, क्रिया know, third form known, he is known, ठीक है। अब ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि नो के साथ कभी बाई का प्रयोग नहीं होता है, इसके साथ टू का प्रयोग होता है। He is known to, I इधर जाएगा ऑब्जेक्ट के रूप में, मी वेरी वेल, ठीक है, very well, he is known to me very well. अगला है people always admire the freedom fighters, people always admire the freedom fighters. सबसे पहले ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, तो फ्रीडम फाइटर्स, ठीक है, फ्रीडम, फ्रीडम फाइटर्स, फ्रीडम फाइटर्स किस टेंस में है? प्रेजेंट इंडिफिनिट। आर फाइटर्स है ना, आर क्या हो जाएगा? ऑलवेज, एडमायर का थर्ड फॉर्म एडमायर्ड, ठीक है, एडमायर्ड। तो freedom fighters are always admired. अगला है हु राइट्स ए लेटर, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें प्रॉब्लम होती है, वो गलत बना देते हैं, ए लेटर को ऑब्जेक्ट ले लेते हैं और ये बाई हु करके अंत में लिख देते हैं, लेकिन इस प्रकार नहीं बनेगा। जब भी हु से प्रारंभ हो तो आपको उसका passive voice जब भी आप बनाएंगे बाई हुम का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे फ्रेंड्स? बाई हुम का प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले आपको लिखना होगा बाई हुम, ठीक है, क्या लिखना होगा? बाई हुम, बाई हुम। अब आपको कर्ता बनाना है किसको? ए लेटर को। By whom a letter, L E double T E R, by whom a letter, indefinite में है तो इज हो जाएगा, ए लेटर है तो इज होगा, अगर, अ, अन्य बहुत सारे लेटर्स होते तो आर होता। A letter is right, right का थर्ड फॉर्म रिटेन, ठीक है, written. By whom a letter is written, इस तरह आपको बनाना है बोर्ड एग्जाम में अगर आ गया तब। अगला हमारा प्रश्न है he gave me a glass of water. सबसे पहले ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लीजिए, तो आई पास्ट में है तो पास्ट का क्या होता है? वाज, आई वाज, गेव का third form given, I was given, ठीक है, आई वाज गिवन। और फिर इसको a glass of water, I was given a glass of water, a glass of water. उसके बाद क्या होगा? उसके बाद तो कुछ नहीं है, लेकिन हाँ मी यहां आ गया, ही बचा है, तो बाई ही का हिम, ठीक है, by him. I was given a glass of water by him, ठीक है। अगला है हिज रिप्लाई सरप्राइज्ड मी, उसका जो उत्तर था मुझे आश्चर्यचकित कर दिया। हिज रिप्लाई सरप्राइज्ड मी, तो मी ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट बना लेते हैं, तो क्या हो जाएगा? आई, ठीक है, आई पास्ट में है तो वाज हो जाएगा, आई वाज, सरप्राइज्ड का थर्ड फॉर्म भी सरप्राइज्ड ही होगा, सरप्राइज्ड, आई वाज सरप्राइज्ड किससे? By his reply, by his reply. I was surprised, मैं आश्चर्यचकित हो गया उसके उत्तर से। I was surprised by his reply. तो फ्रेंड्स ये जो passive voice थे बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, ये आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में। तो इन क्वेश्चन को आप ध्यान दीजिएगा, इन क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि यही बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हंड्रेड परसेंट गारंटी है, बहुत ज्यादा संभावना है कि यही पूछा जाएगा, इसलिए आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो दूसरा यही टॉपिक था making passive voice from active voice, ठीक है। तो चलिए अगला टॉपिक देखते हैं।
तो फ्रेंड्स अगला है कि use the correct form of the given verb, ठीक है, use the correct form of the given verb. तो इसमें आपको करेक्ट वर्ब का फॉर्म भरना है। जैसे have you ever to Hyderabad, तो बी का फॉर्म भरना है। बी का फॉर्म होता है बी वाज बीन, तो हैव लगा है तो जाहिर सी बात है ना बी लगेगा ना वाज लगेगा, हैव के साथ तो बी नहीं लगता है। Have you ever been to Hyderabad. He was punished for, वह दंडित किया गया या उसे दंड दिया गया, किसके लिए? फॉर मेक का, मेक का फॉर्म लगाना है, ठीक है। ये passive voice में दिख रहा है तो passive voice में तो क्या लग जाएगा? मेकिंग, ठीक है, making. He was punished for making a noise. अगला है he has been dot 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 since last night. Sleep का फॉर्म भरना है, हैज बीन लगा है और सिंस लगा है तो present perfect continuous tense, continuous, ठीक है। तो स्लीप का sleeping, sleeping, he has been sleeping since last night, ठीक है। अगला है do not go out until your father dot dot back. Come का फॉर्म बनना है, मतलब तुम तब तक यहीं ठहरो, कहीं मत जाओ, ठीक है, तुम तब तक मत जाओ जब तक तुम्हारे पिताजी जो है नहीं आ जाते हैं। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट क्या हो जाएगा? कम्स, ठीक है, योर फादर कम्स बैक, जब तक तुम्हारे पिता नहीं आ जाते हैं तुम तब तक मत जाओ, ठीक है। अगला है the dot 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 working hard for five days, ठीक है, ये भी आपका प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, फॉर लगा है तो यह अनिश्चित समय के लिए है, तो कॉन्टिन्यूअस इसमें भी है, वर्किंग लगा है तो हैज का क्या हो जाएगा? पर यहाँ देखिए दे है, दे कौन सा वचन है? बहुवचन है, तो हैज नहीं लगेगा, यहाँ पे हैव लगेगा और हैव के साथ क्या लगेगा? बीन लगेगा, ठीक है। They have been working hard for five days. तो इसी तरह आपको भरना होगा आपके परीक्षा में और इसी के आपको दो मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है, समझ में आ गया। अगला हमारा टॉपिक है चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच, ठीक है, चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच, ये सारे क्वेश्चन दो दो नंबर के पूछे जाते हैं। ये जो क्वेश्चन है बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। My uncle said to me, मेरे जो चाचा जी थे या मेरे अंकल थे मुझसे कहे, do not waste your time in idle gossip, ठीक है। My uncle said to me comma inverted comma में do not waste your time in idle gossip. तो इसका आपको क्या करना है? इनडायरेक्ट स्पीच में बनाना है, इनडायरेक्ट नरेशन में बनाना है, ठीक है। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले क्या है, माई, माई अंकल, ठीक है, माई अंकल सेड टू को किसमें बदलना होगा? अगर यहां सहायक क्रिया से प्रारंभ होगी तो इसको आस्क्ड में बदलेंगे, तो सहायक क्रिया से प्रारंभ है तो यहां पे हो जाएगा आस्क्ड my uncle asked to me, ठीक है, टू मी, अब यहां से नॉट यहां पर आ जाएगा, ठीक है, मी नॉट, नॉट यहां पे आ जाएगा, नॉट, फिर उसके बाद to, not to waste, not to waste your जो है सेकेंड पर्सन है, किसके अनुसार, मी के अनुसार, ठीक है, तो मी के अनुसार जो बदलेगा तो क्या हो जाएगा, my, not to waste my time, my time किसमें, इन आइडल गॉसिप, ठीक है, इन आइडल गॉसिप, तो यही इसका उत्तर होगा। My uncle asked to me not to waste your time, sorry my time in idle gossip. अगला है they said to him, they said to him comma inverted comma में the servant will not go to the market. तो ये हो जाएगा दे, यहां से सब्जेक्ट से शुरुआत है, सहायक क्रिया से शुरुआत नहीं है, तो यहां पर जो सेड टू होगा वो आस्क्ड में नहीं चेंज होगा, जब कर्ता से होता है तो ये आपका टोल्ड में चेंज होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा दे सेड टू को टोल्ड में, told, they told him, they told him that, ठीक है, that the servant, that the servant, ठीक है, that the servant will किसमें चेंज हो जाएगा, वुड में, would, servant would not, would not go to the market, ठीक है, टू द मार्केट, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को देख लीजिए, ध्यान से आप लोग देख लीजिए, बहुत ही ज्यादा ये सब महत्वपूर्ण है। तो आज की वीडियो में मैंने आप लोगों को इनडायरेक्ट स्पीच बताया, passive voice बताया, फिल इन द ब्लैंक्स बताया और रीअरेंजिंग वर्ड्स बताया। तो अगर आप लोग अच्छे से समझे होंगे तो दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो बराबर कितना हो जाएगा, आठ। तो आठ नंबर आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। अगर आपको, अगर आप लोग इस वीडियो को अच्छे तरीके से देखे होंगे, अच्छे तरीके से समझे होंगे, ठीक है, तो आठ नंबर English Grammar से आपको लेने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि आप ही का इसमें फायदा होने वाला है। इस समय आपको चैनल पर बहुत ही ज्यादा mahatvapurn prashn बताए जा रहे हैं, हर सब्जेक्ट के बताए जा रहे हैं, और आपको किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उस पर जरूर वीडियो आएगी, चाहे कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में आप बिंदास कमेंट कीजिए, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लोग लाइक करते हैं तभी मैं मोटिवेट रहता हूं और आप सबके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट लाता हूं। तो चलिए मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।